एक तो ये गोरे रंग से हमारी सोसाइटी को क्या obsession है मुझे समझ नहीं आती। जिसको देखो क्या मर्द क्या औरत गोरे रंग के पीछे भाग रहे हैं, जिनका duksy कलर है, जिनका wheatish स्किन टोन है, they are also going crazy to get whitecolor and they are using different kind of creams to get whitening. But मेरे बहनों एंड भाइयों, this colour is very beautiful. जिस रंग के साथ आप पैदा हुए हो, जो स्किन टोन के साथ पैदा हुए हो, और सोने पे सुहागा कि ये जो ब्यूटी पार्लर्स हैं, ब्यूटिशियंस हैं और जो मेकअप सेलिंग कंपनीज हैं in Pakistan, I am not talking about the foreign cosmetics, वहाँ पे आपको एवरी स्किन टोन का जो है शेड मिलेगा। सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट स्टेप है मेकअप में, आप अपनी स्किन टोन के हिसाब से foundation, फेस पाउडर सेलेक्ट करें। बट हमारे यहाँ पे क्या होता है कि आप पार्लर भी जाते हैं तो आपका जो भी स्किन टोन है आपको यही कहेंगे पार्लर वाले भी कि जी आप ये वाइट स्किन टोन वाला जो है foundation वगैरह लगा लें, और वो बिलीव में इतना बुरा लगता है duskyskin के ऊपर कि आप थोड़ी देर के लिए तो आपको अपना you feel very good कि जी you are looking gora gora, but it is not gora gora, it is greyish. अगर आप duskyskin के ऊपर वाइट स्किन शेड का लगाएंगे base वगैरह कुछ भी, तो वो बिल्कुल आपके ऊपर अच्छा नहीं लगेगा और उसमें बिल्कुल आपका कहीं ना कहीं से आपने फेस पे लगा लिया, आपकी गर्दन, आपके हाथ, आपके पाँव दो रंग के लगेंगे। तो what if, what is wrong in that कि if you select a base और foundation और stick according to your skin tone, as I am mm, dusky shade, so I would love to buy makeup according to my skin tone, according to my uh, dusky shade. But unfortunately this is my personal experience. Whenever I go to buy some makeup, uh, yeah, especially foundation for my skin, and uh, right now जो मैं वो भी आपको बताती हूँ, तो आगे से जो सेल्स गर्ल्स हैं they convince you to buy lighter uh, shade for your skin. Why? They should know. जो मेकअप कंपनीज या जो मेकअप शॉप्स हैं, they should tell their sales girls कि हर क्लाइंट uh, को वो according to their skin tone suggest करें। They should not convince कि आप वाइट ले लें, क्योंकि अगर आप duskyskin के ऊपर whitecolor का लगाएंगे तो you will look grey and you will look yellow, yellowish आएगा। और मैं कहूँगी जो पार्लर वाले भी हैं, on the special day और when it is your wedding day, तो उसके ऊपर भी आपको कन्विंस किया जाता है कि जी कैमरे की लाइट्स आपके ऊपर होंगी, आपको फ़ोटो शूट होना है, तो आप जो है जी ये लगाएं whitecolor का foundation जो आपकी स्किन के साथ मैच नहीं करता। But this is wrong, this is just obsession for gora rang. मेरी बात अगर आप गौर से सुने और आप इसको फॉलो करेंगे ना, अगर आप इसको अप्लाई करेंगे तो आप खुद फ़र्क देखेंगे।
कि अगर आप अपनी स्किन टोन के हवा हिसाब से duskyskin है तो duskyskin के हिसाब से जो भी foundation है वो करके और फिर आप बाकी दुल्हन का मेकअप एंड ज्वेलरी और ड्रेसअप होंगे तो you will look beautiful, you will look amazing. और उसका साथ आपका फ़ोटोशूट है होगा तो आप बहुत ही नेचुरल और बड़े खूबसूरत लगेंगे। बेशक आप शादी से पहले एक इसका जो है टेस्ट भी करके देख सकते हैं इसको कि वाकई ये ठीक है या गलत है। लेकिन अगर आप you will go for whitecolor, जैसे कि पुराने ज़माने में हम अगर अपनी पुरानी अम्मियों की और अम्मी के ज़माने की तस्वीरें देखें तो वो भी दुल्हन को बस वाइट मल दिया फेस पे और ऐसा लगता है जैसे आटा लगा दिया या जी केक पेस्ट्री, तो गर्दन अलग जा रही है कलर में और हाथ अलग टोन के नज़र आ रहे हैं। तो why don't you go for the things जो कि duskyskin के लिए बनी है? क्यों? क्योंकि अब कस्टमर्स एंड क्लाइंट्स जो है वो भागते हैं gorarang के पीछे। तो जो पाकिस्तान में शॉप्स हैं, इवन बड़ी बड़ी शॉप्स भी हैं, मैं उनके नाम नहीं लूँगी, उन्होंने भी नहीं रखा हुआ होता duskyskin के लिए। अब मैं जो यूज़ कर रही हूँ, अब आप ये देखिए, ये this is fit me three thirty, three thirty इसका नंबर है। This is for my skin tone. आप इसका कलर भी देख रहे होंगे और आप मेरी स्किन का देख लें। और सबसे बड़ी गलती जो है आपके कलाई के ऊपर, this is not your face colour, ठीक है। आपने जो भी टेस्ट करना है आपने अपने फेस के ऊपर लगा कर मिरर में चेक करना है। This is the right way. उसके बाद अलावा मेरे पास ये रिवाज की स्टिक है, मिनरल foundation, और इसका नंबर है एट। ये भी, और इसके साथ एक लाइट टोन था और वो पेल पेल येलो सा था। तो कस्टमर मतलब जो सेल्स गर्ल है, she was convincing me to buy that one. I said no, मैं दोनों को मिरर में लगा के देखूँगी। मैंने बोथ साइड पे दोनों लगाए और आए मुझे ये बिल्कुल अपने स्किन के साथ लगा, सूट किया है, तो मैंने कहा मैं ये वो, but she was convincing me to buy that one. I said no, I will not buy that. वो they convince you, you should clear understanding कि what you are buying for your skin, और आप वहीं अपने ऊपर उस पर डट जाएं, क्योंकि ये सोसाइटी जो ये ऑब्सेस्ड है gorarang को लेकर, तो ये आपको अकॉर्डिंग टू दैट गाइड करेगी। बट आपको अपने कलर टोन के हिसाब से you are brown, you are, you have dusky shade and you are सांवली, तो उसके साथ कॉन्फिडेंट आपको होना चाहिए। उसका you you should feel happy. अगर आप अपने कलर को लेके कॉन्फिडेंट होंगे ना, और आप, आप देखिए मैंने भी मेकअप किया हुआ है और आपको लग रहा है कि मेरे फेस का और गर्दन का रंग अलग है या मेरे हाथ और अलग लग रहे हैं, नहीं, हेड टू टो मैं I am in my dusky shade और मैंने मेकअप भी किया हुआ है, बट There is no difference. अगर मैंने यहाँ पे अभी वाइट foundation अपने मुंह पे लगाई होती तो आप देख सकते थे क्लियरली कि वो ग्रेइश लग रहा होता और मेरी गर्दन अलग लग रही होती और फेस अलग लग रहा होता। एंड साथ मेरे पास ये फिट मी मैबलिन का ही कॉम्पैक्ट पाउडर है जो आफ्टर यूजिंग foundation आप यू कैन यूज़ इट। ये, ये देख सकते हैं आप इसका शेड, ठीक है करके। और अब इसकी जगह अगर मैं वाइट, आप बिलीव मी, अगर मैं इसकी जगह वाइट कुछ भी, white compact powder, white stick, foundation stick, white foundation liquid हो या वो किसी भी फॉर्म में हो, मैं लगाऊंगी, I will not look pretty to myself. ये आपको पर्सनल, आपको अंदर से अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। And the people who go और who are crazyafterwhitecolor, they are not normal. I will I will say they are not normal. Normal is your skin tone. You should stand with your skin tone. You are you are beautiful in your skin tone. Believe me, you are beautiful. Makeup is just to, uh, जो मेकअप है हम करते हैं just to enhance our features, not to change our reality, not to change our originality. So don't change what you are in original. Just enhance your uh, the eyes with kajal, mascara and eyeliner and uh, थोड़ा सा enhance your eyebrows. अब ये सब आप तब करेंगे जब आपका एक स्किन टोन अच्छा सा आपने, क्योंकि विद एजिंग, विद मौसम और with time you grow and आपकी स्किन चेंज होती है, डल होती है, आपकी बॉडी में डिफरेंट डेफिशिएंसीज होती हैं एंड uh, आप जिस uh, माहौल में जिसमें रह रहे होते हैं तो वो फेस पे नज़र आते हैं। विद विद एजिंग, मतलब आपने जब शादी होगी, आप माँ बन गए, उसके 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 आपके फेस पे बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट्स होते हैं। uh, आपको फ्रैकल्स हो जाते हैं, आपको पिंपल्स हो जाते हैं, उनके निशान रह जाते हैं, पिगमेंटेशन हो जाती है, आपके पोर्स ओपन हो जाते हैं, क्योंकि जिस तरह जिस्म ग्रो कर रहा है इसी तरह ए स्किन है, आइज़ हैं, then you have dry skin, then you have oil skin, then you have sensitive skin. तो जब उस पर चेंज आता है तो जस्ट टू मेक इट, मतलब एक शेड में करने के लिए we use foundation and we use makeup. तो मैं बिल्कुल अपने जितनी भी मेरी duksy शेड वाली बहनें हैं या जितने भी लोग हैं, तो please own your dusky shade. It is beautiful, it is so so beautiful. White shade is also beautiful, it but it is just a shade, it is not a reality कि हर इंसान को अब गोरा नहीं होना है। गोरे से लेके डिफरेंट शेड्स हैं और फिर then you have brownish, then you have wheatish, then you have dusky, then you are थोड़ा dark dark and darker shade. तो these all are shade. तो own your shade, you are beautiful in your shade, okay. तो I hope कि आपको होगी होगी मतलब थोड़ी सी तसल्ली हुई होगी कि कोई तो है इस सोसाइटी में कि जो इनकरेज कर रहा है duksy शेड को। And I will Write all the details about these products in the description box. You can uh, go and uh, you can go to any makeup shop and ये वाले जो नंबर वगैरह जो भी प्रोडक्ट्स के हैं, जब आप अपने फेस पे अप्लाई करके वहाँ चेक करेंगे तो फिर आपको मेरी बात पे यकीन आ जाएगा कि आप साथ एक चीक पर दूसरा वाइट भी लगा के देख लीजिएगा और एक भी अपनी duskyskintone के हिसाब से भी। तो जो लोग थोड़ा सा डार्कर हैं इससे, तो वो 330 के बाद भी एक शेड है फिटमी का, वो for the more darker skin आप you can go for it, you can Google it, you will get the number. And मैंने आफ्टर बहुत इधर उधर धक्के खाने के बाद, क्योंकि मेरे आसपास भी जितने लोग थे कि दे वर गोरे एंड दे वर, अगर इफ़ दे वर नॉट गोरे तो दे वर ऑब्सेस्ड विद gorarang. सो तो अब जाके देखें, um, इतनी उम्र के धक्के खाने के बाद अब अगर यही चीज़ मुझे, I was not obsessed and I was not crazyaftergorarang, but yes जब मुझे किसी ने गाइड नहीं किया तो मुझे समझ नहीं आती थी और आई वाज नॉट सेटिस्फाइड। कभी भी जब भी मैंने अपने स्किन पे कोई कलर लगाया, then one day I thought कि यार अगर वाइट स्किन के लिए है शेड तो वाई नॉट duskyskin के लिए भी होगा। देन मैंने रिसर्च की और फिर मैंने जाके ढूंढा कि yes there are makeup for and foundation for duskyskin as well, but हमारी सोसाइटी में हमें गाइड नहीं किया जाता, क्योंकि हमारे आसपास आपियाँ, बाजियाँ, माएँ जो भी होते हैं वो सिर्फ ये कहती हैं कि उनकी बेटियाँ गोरा ही नज़र आएँ। तो मैं भाई बिल्कुल गोरा नहीं नज़र आना चाहती, मैं बिल्कुल सांवली ही नज़र आना चाहती हूँ, मैं डस्की ही नज़र आना चाहती हूँ। और ये प्रोडक्ट्स मैंने इसकी, जैसे मुझे मैबलिन पर्सनली पसंद है इसलिए मैंने मैबलिन एंड रिवाज भी मैंने यूज़ किया हुआ है, बहुत इकोनॉमिकल है वो, मैंने इसलिए इनको यूज़ कर रही हूँ। बट सून और आई एम यूजिंग इट, मतलब रख रख नहीं दिया मैंने, इसको यूज़ कर रही हूँ। और जब ये ख़त्म हो जाएगा तो then I will go for another. मैं और भी सर्च कर रही हूँ, और भी जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं, जितनी भी कंपनीज़ हैं मेकअप की, they have they have shades for duskyskin. So अपना स्किन टोन चेक करें और ऑनलाइन की बजाय अगर आप ख़ुद आउटलेट पर जाकर ख़रीदें और वहाँ पे जाके टेस्टर की मदद से चेक करके ख़रीदें तो ज़्यादा ही बेहतर होगा। तो जी ये है मेरी एक जो मैं अपने चैनल से और अपने पेज से, अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के थ्रू ये मैसेज देना चाहती हूँ यंग गर्ल्स को कि जिनको अगर किसी ने गाइड नहीं किया, जैसे मुझे किसी ने नहीं गाइड किया था और मैंने खुद धक्के खा के इधर उधर, आपका टाइम कम ज़ाया हो, आपके कॉम्प्लेक्सेस जल्दी ख़त्म हो जाए whitecolor को लेकर और आप जल्दी से कॉन्फिडेंट नज़र आए और आप बड़ी प्यारी नज़र आए अपने स्किन टोन में। तो बहनों, गोरे रंग के पीछे भागना छोड़ दो और अपने रंग के हिसाब से मेकअप करो और मेकअप सिर्फ अपने जो है अपने आप को थोड़ा सा इन्हांस, अपने फीचर्स को इन्हांस करने के लिए करो। बाकी you are pretty, you are beautiful.